बॉम्बे बाजार सैफी मार्केट में पिछले 50 साल से पुराने अप्सरा ड्रेसेस वालों का जीन्स जंक्शन आपके लिए लाया है। दूल्हे एवं पूरे परिवार के लिए ब्रांडेड कपड़ों की पूरी रेंज सहित suit, coat, sherwani, blazer, jacket, jeans T shirt shirt, trouser, night suit इत्यादि।
मध्य प्रदेश के खंडवा के मोघट थाने के अंतर्गत आने वाले टिट गांव में आज गौ तस्करी करते हुए चार पांच लोगों को हिंदू संगठन ने घेर लिया। एक युवक हिंदू संगठनों के हत्थे चढ़ा और चार फरार हो गए। उसके पश्चात आपको बता दें कि पकड़ा गया युवक भी फरार होने की तलाश में था, परंतु उसे हिंदू संगठनों ने रोके रखा और आप देख सकते हैं कि उसके हाथ पर कपड़ा भी बंधा हुआ है। मोघट थाने की टीम को जानकारी मिलते ही मोघट थाना प्रभारी ब्रजभूषण हिरवे मौके पर हैं। कुछ देर पहले की यह घटना है। फिलहाल हिंदू संगठन और पुलिस की टीम मौके पर है। गौवंश को जब्त कर लिया गया है, वाहन को भी जब्त कर लिया गया है। आरोपी युवक को थाने लाया जा रहा है और पुलिस का कहना है कि इस मामले में जो आरोपी है उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। साथ ही साथ गोवंश सहित वाहन को जब्त किया जाएगा और गोवंश को गौशाला में भेजा जाएगा। चारों आरोपी जो फरार हैं उन्हें जल्द ढूंढा जाएगा। वहीं मौके पर हिंदू संगठन के कार्यकर्ता इस बात पर अड़े हैं कि अन्य चारों जो बदमाश हैं उन्हें भी तत्काल प्रभाव से गिरफ्तार किया जाए। गोवंश की तस्करी खंडवा जिले में बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस तरह की बातें भी मौके पर हुई। फिलहाल आपको जो युवक हम दिखा रहे हैं ये आरोपी है जिसे गांव वालों ने पकड़ा था। टिट गांव के आसपास की ये घटना है। जंगल जंगल रात को ये गोवंश की तस्करी कर रहे थे। हिंदू संगठनों को जानकारी मिलते ही सभी कार्यकर्ताओं ने उन्हें घेर लिया और पुलिस को सूचित किया। मोघट थाना प्रभारी ब्रजभूषण हिरवे मौके पर हैं। हिंदू संगठन के कार्यकर्ताओं को समझाइश दे रहे हैं और यह कह रहे हैं कि वह अन्य बदमाशों को भी जल्द गिरफ्तार करेंगे। आपको एक और बात बता दें, थाना प्रभारी मोघट के अलावा कोतवाली थाना प्रभारी बलराम राठौर भी मौके पर हैं। इसके अलावा पुलिस फोर्स भी मौके पर है ताकि विवाद की स्थिति निर्मित ना हो। फिलहाल आरोपी युवक को थाने लाने की तैयारी की जा रही है।
बॉम्बे बाजार सैफी मार्केट में पिछले 50 साल से पुराने अप्सरा ड्रेसेस वालों का जीन्स जंक्शन आपके लिए लाया है। दूल्हे एवं पूरे परिवार के लिए ब्रांडेड कपड़ों की पूरी रेंज सहित suit, coat, sherwani, blazer, jacket, jeans T shirt shirt, trouser, night suit इत्यादि।